Hey guys, welcome back to my YouTube channel. तो आज हमारे पास है टाटा की तरफ से आने वाली सबसे टॉप सेलिंग कार जो कि टाटा की पंच है, जो कि हमारे पास है इसका CNG variant और इसका जो मॉडल रहने वाला है Adventure Rhythm इसका मॉडल रहने वाला है। तो आज हम जानेंगे इस कार के फीचर्स के बारे में, इसके अंदर आपको कंपनी क्या क्या ऑफर करती है और क्या क्या इसके अंदर आपको कुछ मिल जाता है। और CNG की फिटिंग भी इसके अंदर आपको दिखाएंगे कि इसके अंदर आपको CNG के टैंक्स आपको किस जगह फिट करके दिए हैं, वो सब जानेंगे इस वीडियो में। लेकिन इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले स्पेशल thanks कहना चाहूँगा मुदगल मोटर्स Ajmer को, जिन्होंने हमें कार प्रोवाइड करवाई है रिव्यू के लिए। इनकी शोरूम की सारी कॉन्टैक्ट डिटेल आपको मिल जाएगी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, तो जाइए और चेकआउट कीजिए। जिस जगह भी हम ये कार खड़ी है वो एक डीलरशिप शोरूम है, तो इसका भी आपको कॉन्टैक्ट डिटेल आपको मिल जाएगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, तो जाइए और चेकआउट कीजिए। तो चलिए बिना किसी तरीके इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले अपन बात कर लेते हैं इसकी की से। तो की आपको यहाँ पे फ्लिप की मिल जाती है, रिमोट की आपको यहाँ पे देखने को मिलती है, यहाँ पे आपको लॉक अनलॉक का बटन करते हैं इसके फ्रंट प्रोफाइल के बारे में।
बात मिल जाएगा।
तो फ्रंट के अंदर आप देख सकते हैं टाटा का एक 2D लोगो दिया गया है, बिल्कुल न्यू ऑल न्यू लोगो आपको यहाँ पे मिल जाता है। पियानो ब्लैक कलर की आपको फिनिशिंग के अंदर आपको फ्रंट ग्रिल मिल जाएगी, यहाँ पे आपको हॉर्न का प्लेसमेंट मिल जाएगा, इस जगह आपको पार्किंग लाइट मिल जाएगी। इसके अंदर आपको DRLs नहीं मिलेंगे, पार्किंग लाइट आपको हेलोजन में मिलेंगे। यहाँ पे आपके टर्न सिग्नल हो जाएंगे, यहाँ पे आपका हेडलैम्प सेटअप हो जाएगा जो कि आपको यहाँ पे रिफ्लेक्टर बेस हेलोजन में आपको मिल जाएगा। ये आपका यहाँ पे आपका एरोडायनेमिक सा कुछ फीचर्स दिया गया है, कार के एरोडायनेमिक हो जाएंगे। यहाँ पे आपको फॉग लैम्प की स्पेस दी गई है, लेकिन आपको यहाँ पे फॉग लैम्प आपको आफ्टर मार्केट या फिर कंपनी से ही लगवाना पड़ेगा। और सामने आप देख सकते हैं जो ग्रिल देख पा रहे हैं, यहाँ पे आपको ट्राई एरो कट के अंदर आपको ग्रिल मिल जाएगी। यहाँ पे आपके नंबर प्लेट की प्लेसिंग हो जाएगी और अंदर आप देख सकते हैं रेडिएटर आपको यहाँ पे विजिबल रहने वाला है। तो फ्रंट का प्रोफाइल कुछ इस तरीके का रहने वाला है, काफ़ी मस्कुलर से इसकी डिज़ाइन की गई है। अदर कार के कंपैरिजन में आपको यहाँ पे काफ़ी अच्छा खासा ग्राउंड क्लियरेंस और इसके अंदर आपको व्हील बेस काफ़ी अच्छा खासा मिल जाता है। तो बात कर लेते हैं यहाँ पे, जैसे कि आप देख सकते हैं इधर आपको यहाँ पे वाइपर मिल जाते हैं, वॉशर आपको यहाँ पे इनबिल्ट, इस जगह यहाँ पे आपको वॉशर भी मिल जाएगा जैसे कि आप देख सकते हैं इस जगह, और उस जगह आपको यहाँ पे दो वॉशर आपको दिए गए हैं। सामने आपको यहाँ पे कुछ नहीं मिलेगा, कैमरा वैमरा आपको फ्रंट में कुछ नहीं मिलेगा। CNG की आपको स्टिकरिंग मिल जाएगी, कंपनी फिटेड CNG इसके अंदर आपको मिलने वाला है। और ये जो आप कलर देख पा रहे हैं ये आपको ग्रे कलर में मिल जाएगा। और साइड प्रोफाइल के बारे में बात करें तो यहाँ पे आपको ORVM जो आपको बॉडी कलर में मिल जाएगा, टर्न सिग्नल्स इसके अंदर आपको मिल जाते हैं। और अगर ग्राउंड क्लियरेंस के बारे में बात करें तो 187 mm की आपको यहाँ पे ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाती है। और जो इसका व्हील बेस रहने वाला है 2445 mm का इसके अंदर आपको कंपनी व्हील बेस प्रोवाइड करती है। तो बात कर लेते हैं इसके टायर प्रोफाइल्स के बारे में। जो चारों टायर का जो साइज़ रहने वाला है, यहाँ पे आपको C8 का टायर मिल जाता है जिसका 185/70 सेक्शन का आपको यहाँ पे टायर मिल जाता है। और 15 इंच के इसके अंदर आपको स्टील रिम आपको कंपनी ऑफर करती है। और यहाँ पे आपको जो पियानो ब्लैक कलर के अंदर आपको यहाँ पे व्हील कवर मिल जाते हैं, जिसके ऊपर आपको टाटा का ब्रांडिंग किया गया है। इसके अंदर आपको जो ब्रेकिंग एरिया, जो ब्रेक रहने वाला है, फ्रंट में आपको यहाँ पे डिस्क ब्रेक मिल जाएगा और जो रियर में आपको ड्रम ब्रेक का ऑप्शन मिलने वाला है। सिर्फ डिस्क ब्रेक का ऑप्शन आपको फ्रंट में ही देखने को मिलेगा। व्हील बेस इसके अंदर काफ़ी अच्छा मिल जाता है और ग्राउंड क्लियरेंस भी आपको काफ़ी अच्छी मिल जाती है, जिससे आपको गाड़ी टच होने की दिक्कत नहीं रहने वाली है। ये आप जो क्लैडिंग देख पा रहे हो, आपको यहाँ पे मेटल में क्लैडिंग मिल जाएगी, जिसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी रखी गई है। काफ़ी बड़ी क्लैडिंग मिल जाती है यहाँ पे। अब चलते हैं इसके रियर व्यू की तरफ। तो रियर में भी आप देख सकते हैं इस जगह पंच का आपको यहाँ पे लोगो मिल जाएगा, पंच के आपको बैजिंग मिल जाती है, टाटा का लोगो मिल जाता है। इसके अंदर आपको यहाँ पे रियर व्यू पार्किंग कैमरा आपको यहाँ पे मिल जाता है। ICNG की आपको यहाँ पे बैजिंग मिल जाएगी। पीछे की तरफ आपको रिफ्लेक्टर मिल जाते हैं, टायर और कट के यहाँ पे आपको डिज़ाइन मिल जाती है। जो पार्किंग है, जो सेंसर्स है, रियर पार्किंग सेंसर आपको यहाँ पे दो मिल जाते हैं और रियर के अंदर आपको पार्किंग लाइट मिल जाती है। बम्पर इसका मैट ब्लैक कलर में मिलने वाला है। नंबर प्लेट की प्लेसिंग आपको यहाँ पे हो जाएगी और टाटा का आप जो लोगो देख पा रहे हैं, जो कि वो काफ़ी प्यारा लग रहा है। पीछे आपको यहाँ पे डिफॉगर और वाइपर आपको नहीं मिलता है। यहाँ पे आपको हाई माउंट स्टॉप लैम्प मिल जाएगा। नॉर्मल सा आपको यहाँ पे एंटीना मिलने वाला है। वोकल फॉर लोकल की आपको बैजिंग मिल जाएगी। CNG का आपको यहाँ पे बैजिंग मिल जाती है और यहाँ पे आपको कुछ राइनो की डिज़ाइनिंग मिल जाती है, एक प्रिंट मिल जाता है आपको रियर साइड के मिरर पे। यहाँ पे अगर बारे में बात करें तो यहाँ पे आप जो देख पा रहे हैं, जो इसका टेल लाइट है वो आपको LED में भी नहीं मिलेगा। यहाँ पे आपको हेलोजन बेस मिलने वाला है, टर्न इंडिकेटर्स, और जो टेल लाइट है वो आपको हेलोजन में ही मिलने वाला है। आपको अगर टॉप मॉडल में जाओगे तो उसके अंदर आपको LED में ऑफर मिलेगा। तो अब इसका मैं आपको बूट ओपन करके बताता हूँ। बूट ओपन करने के बाद में आप जो देख पा रहे हैं, इसके अंदर आपको 210 लीटर के अराउंड आपको यहाँ पे बूट स्पेस मिल जाता है। Because ये CNG variant जो रहने वाला है, इसके अंदर आपको यहाँ पे नीचे की तरफ आपको यहाँ पे दो टैंक मिल जाएंगे, जो कि आप देख सकते हैं CNG के जो टैंक है कितने अच्छे तरीके से इसके अंदर आपको फिट किए गए हैं, जिससे आपका बूट स्पेस थोड़ा सा कम हो जाता है, लेकिन फिर भी इसके अंदर काफ़ी अच्छा खासा इसका आपको बूट स्पेस मिल जाता है। यहाँ पे आपके पार्सल ट्रे हो जाएगी। यहाँ पे आपके इसको बूट को बंद करने के लिए यहाँ पे आपको हैंडल दिया गया है। इस जगह आपके यहाँ पे नंबर प्लेट के लिए वो पार्किंग लाइट, वो सॉरी नंबर प्लेट के लिए आपको यहाँ पे लाइट्स मिल जाएगी और यहाँ पे आपका मैग्नेटिक बटन हो जाएगा आपके बूट को ओपन करने के लिए। बूट का जो हुड है काफ़ी भारी है, तो ग्लोबल एनकैप के अंदर इसका आपको 5 स्टार की रेटिंग, सेफ्टी रेटिंग मिल जाती है। तो ये था इसका साइड प्रोफाइल और इस तरह भी आप देख सकते हैं, एक बार इसका साइड प्रोफाइल आपको मिल जाएगा कुछ इस तरीके से। यहाँ पे आपकी फ्यूल की, यहाँ पे आपको पेट्रोल के डालने के लिए आपको यहाँ पे स्पेस दिया है, जिसका 37 लीटर के अराउंड आपको यहाँ पे फ्यूल टैंक कैपेसिटी आपको मिल जाती है। अब चलते हैं इसके इंटीरियर की तरफ और आपको चेक करवाते हैं इसका इंटीरियर।
तो सबसे पहले अपन चलते हैं पीछे की तरफ। पीछे का इंटीरियर कुछ इस तरीके का मिलने वाला है। सीटिंग आपको यहाँ पे कुशनिंग आपको काफ़ी अच्छी खासी मिलने वाली है। फैब्रिक के अंदर आपको यहाँ पे सीट मिल जाएगी। आइसोफिक्स माउंट्स इसके अंदर आपको मिल जाएगा। और ये जो आप देख पा रहे हैं हेडरेस्ट जो है इसके फिक्स हेडरेस्ट रहने वाले हैं, आपको एडजस्टेबल हेडरेस्ट आपको नहीं मिलेंगे। ये आपके आइसोफिक्स माउंट्स हो जाएंगे यहाँ पे। ये आपके रियर में जो पैसेंजर उनके सीट बेल्ट मिल जाएंगे। और जो अब मैं आपको हेडरूम एरिया दिखा देता हूँ मेरा, जो आप मेरा हेडरूम एरिया देख पा रहे हैं काफ़ी अच्छा खासा इसके अंदर आपको हेडरूम एरिया मिल जाएगा। और अब बात करते हैं इसके, एक सेकेंड सीट थोड़ा एडजस्ट करना पड़ेगा, मैं इस तरफ आपको आके बता देता हूँ। जैसा कि आप देख पा रहे हैं मेरे जो अंदर थाई जो सपोर्ट है ना वो भी आपको काफ़ी अच्छा खासा मिल जाता है। मतलब आप देख सकते हैं पूरा मेरा जो थाई है पूरा अच्छा खासा इसके अंदर आपको सीट की कुशनिंग मिल जाती है। स्पेस भी आपको काफ़ी अच्छा खासा मिल जाता है। हाइट मेरी 5.6 है तो आप देख सकते हैं ना इसके अंदर कितना अच्छा खासा स्पेस मिलने वाला है। अगर मैं फुल रिलैक्स होके भी बैठूँ ना फिर भी काफ़ी अच्छा खासा इसके अंदर आपको स्पेस मिल जाएगा। और अगर पैसेंजर साइड के डोर पैनल के बारे में बात करें तो यहाँ पे आपका लॉक अनलॉक का बटन, सॉरी डोर ओपनर हो जाएगा। यहाँ पे आपके स्पीकर्स हो जाएंगे। इसके अंदर आपको 4 स्पीकर्स मिलते हैं और 2 ट्विटर के ऑप्शन मिलने वाले हैं। पावर विंडो आपको यहाँ पे कंट्रोल यहाँ पे मिल जाते हैं। इस जगह यहाँ पे आपको ड्यूल टोन के अंदर आपको यहाँ पे फिनिश मिल जाती है, ब्लैक और प्लस आपको यहाँ पे हल्का सा ग्रीनिश कलर के अंदर आपको यहाँ पे फिनिश मिल जाता है। और यहाँ पे आपका बॉटल होल्डर हो जाएगा, इस जगह आपका अम्ब्रेला होल्डर हो जाएगा। तो ये था इसका रियर का। और यहाँ पे आपके हैंडल्स हो जाएंगे पैसेंजर के लिए, पीछे आप देख सकते हैं। और अब चलते हैं इंटीरियर आगे की तरफ। इंटीरियर की तरफ आपको चेकआउट कराते हैं आगे का इंटीरियर। एक बार पीछे से आप चेक कर लीजिए। इसका डैशबोर्ड जो है काफ़ी अच्छा निकल के आता है, काफ़ी अच्छा इसका डैशबोर्ड है। तो अब अपन चलते हैं आगे और बात करते हैं इसके डैशबोर्ड के बारे में। अब बात कर लेते हैं ड्राइवर साइड के गेट की तरफ, मतलब डोर है उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर आपको हार्ड प्लास्टिक के अंदर आपको एक फिनिश मिल जाती है। इस जगह आपको ड्यूल टोन का आपको यहाँ पे टच मिल जाता है। ड्यूल टोन जैसे कि आपको यहाँ हल्का सा ग्रीनिश कलर और जिसके ऊपर आपको ट्राई एरो के हल्के से डिजाइन्स आपको विजिबल दिख जाएंगे। यहाँ पे आपका डोर ओपनर जो हो गया पियानो ब्लैक कलर की फिनिश के साथ आपको यहाँ पे मिल जाएगा। और यहाँ पे आपको देख सकते हैं आपके ORVM को कंट्रोल करने के लिए आपको यहाँ पे बटन दिए गए हैं इलेक्ट्रिकली। यहाँ पे आपके चारों पावर विंडो के आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएंगे। यहाँ पे आपको लॉक अनलॉक का बटन मिल जाएगा आपके विंडोज़ को लॉक करने के लिए। अब चलते हैं इसके इंटीरियर में, आपको चेकआउट कराता हूँ इसका इंटीरियर। एक मिनट, थोड़ा मैं अपने सीट को पीछे कर लेता हूँ। तो आप चेक कर सकते हैं इसका इंटीरियर कितना प्यारा निकल के आता है। ड्यूल टोन के अंदर इसके अंदर आपको इंटीरियर मिल जाता है। एक बार मैं इन की को इंसर्ट कर लेता हूँ।
की को इंसर्ट करने के बाद में कुछ इस तरह की स्टार्टिंग रहने वाली इसकी मीटर कंसोल की और इसके इंफोटेनमेंट सिस्टम की। तो अब बात कर लेते हैं सबसे पहले अपन इसके स्टीयरिंग व्हील के बारे में। तो स्टीयरिंग व्हील आप देख सकते हैं कि इसके अंदर आपको डी कट शेप के अंदर आपको स्टीयरिंग व्हील मिल जाता है। टाटा को आपका यहाँ पे लोगो मिलने वाला है। आपके जो इंफोटेनमेंट सिस्टम है उसको आपके कंट्रोल आपको इस स्टीयरिंग में मिल जाएंगे। क्रूज़ कंट्रोल का ऑप्शन आपको नहीं मिलता है। इससे ऊपर जो आप वेरिएंट जाओगे accomplished में, उसके अंदर आपको क्रूज़ कंट्रोल का ऑप्शन मिल जाएगा। स्टीयरिंग के अंदर आपको यहाँ पे टिल्ट ही आपको यहाँ पे स्टीयरिंग का एडजस्टमेंट मिलेगा। टेलीस्कोपिक एडजस्टमेंट आपको इसके अंदर नहीं दिया गया है। और अब बात कर लेते हैं, एक सेकेंड, अब बात कर लेते हैं इसके कंसोल के बारे में। बात करते हैं इसके अंदर आपको यहाँ पे ट्रिपर मिल जाता है, EB और ऑडोमीटर में आपको यहाँ पे मिल जाता है, स्पीडोमीटर आपको डिजिटल मिल जाता है। यहाँ पे आपको CNG का आपको यहाँ पे फ्यूल का आपको ऑप्शन मिल जाता है, वो भी डिजिटल मिलता है। यहाँ पे आपको पेट्रोल का ऑप्शन इस जगह साइड में मिल जाएगा। अच्छा, एक चीज़ बताता हूँ, अगर आपको कोई नॉन हो या फिर अगर आप भूल जाते हो कि आपका फ्यूल टैंक किस तरफ है, तो एक जो चीज़ आप देख पा रहे हैं ना, ये जो आप फ्यूल टैंक के ऊपर आप जो एरो देख पा रहे हैं ना, तो जिस तरफ ये एरो रहेगा उस तरफ ही आपका फ्यूल टैंक ओपनर आपको मिल जाएगा। तो ये सबसे बढ़िया चीज़ है इसके अंदर, क्योंकि हर गाड़ियों में आपको ये चीज़ देखने को मिल जाती है। CNG से टू पेट्रोल को चेंज करने के लिए आपको यहाँ पे बटन दिया गया है। अगर आप इसको दबाएंगे तो CNG से पेट्रोल पे कन्वर्ट हो जाएगी और इसको वापस दबाएंगे तो CNG पे कन्वर्ट हो जाएगी। इस जगह आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको एक स्पेस दिया गया है हल्का सा, जिससे कि आप कुछ रख सकते हो, आपकी चाबी वाबी, या फिर अगर आपको यहाँ पे पुश बटन स्टार्ट वाली अगर आपको यहाँ पे चीज़ मिलती है तो आपकी चाबी आपको यहाँ पे रख सकते हो। अब इस साइड में बात करें तो यहाँ पे आपके AC के AC vents हो जाएंगे, 4 आपको यहाँ पे AC vents मिलने वाले हैं। पियानो ब्लैक कलर के फिनिश के साथ आपको AC vents मिल जाते हैं। यहाँ पे आपको 7 इंच का टच स्क्रीन मिल जाता है, इंफोटेनमेंट सिस्टम जो कि हरमन का रहने वाला है। इसके चारों स्पीकर का साउंड भी काफ़ी अच्छा निकल के आता है। इसका जो टच रेस्पॉन्स है काफ़ी अच्छा है, जिसके अंदर आपको Android Auto plus Apple CarPlay का सपोर्ट मिल जाता है और टच रिस्पॉन्स भी काफ़ी अच्छा है। पार्किंग असिस्ट मिल जाता है, जैसे कि आप देख सकते हैं। इसके अंदर मैं अभी एक रिवर्स गियर आपको डाल के बता देता हूँ। तो आप देख सकते हैं रिवर्स जो पार्किंग कैमरा है तो उसकी क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी दी गई है, जो कि बहुत अच्छी बात है। इस प्राइस रेंज के अंदर आपको एक बेस्ट कैमरा क्वालिटी मिल जाती है। यहाँ पे आपका IRVM हो जाएगा, जो कि डे और नाइट आपको यहाँ पे मैनुअली सेट करना पड़ेगा। इधर आपका यहाँ पे टिकट होल्डर हो जाएगा, इस जगह आपको यहाँ पे वैनिटी मिरर मिल जाता है। और पैसेंजर साइड में बात करें तो आपको यहाँ पे भी bottle holder plus umbrella holder मिल जाता है। पावर विंडो का कंट्रोल आपको यहाँ पे मिल जाएगा। डोर ओपनर आपको वहाँ पे पियानो ब्लैक कलर की फिनिश के साथ आपको मिल जाएगा। यहाँ पे आपके दो ट्विटर रहने वाले हैं। तो डैशबोर्ड आपको कैसा लगा आप मुझे कमेंट करके बताएगा कि डैशबोर्ड में आपको सबसे ज़्यादा अच्छी चीज़ इसके अंदर आपको क्या लगी है। यहाँ पे आपके 5 स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन हो जाएगा। यहाँ पे आपके AC के कंट्रोल हो जाएंगे मैनुअली, जिसकी मतलब डिज़ाइनिंग काफ़ी अच्छी की गई है। यहाँ पे आप देख सकते हैं आपके जो हैंड ब्रेक है वो आपको यहाँ पे मिल जाएगा। इस जगह आपके दो कप होल्डर मिल जाएंगे। यहाँ पे आपका 12 वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट आपको यहाँ पे लगवाने के लिए एक पर्टिकुलर सा स्पेस दिया गया है। यहाँ पे आपके चाबी वाबी रखने के लिए छोटा सा स्पेस दिया गया है। इस जगह आपके फ़ोन वोन आप रख सकते हो, उसके लिए आपको यहाँ पे स्पेस मिल जाएगा। यहाँ पे आपका USB का पोर्ट मिल जाता है। इधर आपका 12 वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट आपको यहाँ पे मिल जाता है। तो ये कुछ इसका इंटीरियर रहने वाला है। यहाँ पे आपके सीट बेल्ट के आपको माउंट्स मिल जाते हैं। तो ये इसका इंटीरियर रहने वाला है। तो आप मुझे कमेंट करके बताओ कि इसका इंटीरियर आपको कैसा लगा। उम्मीद करता हूँ इसका इंटीरियर आपको काफ़ी पसंद आएगा। तो अब चलते हैं इसके इंजन की तरफ और इंजन के बारे में बात करते हैं। तो अभी हम आ चुके हैं इसके इंजन की तरफ। तो इसके अंदर आपको यहाँ पे 1.2 लीटर का रेवेट्रॉन इंजन मिल जाता है, जो कि 3 सिलेंडर इसका इंजन रहने वाला है। और जो इसका पावर जो जनरेट होता है 72.41 PS के अराउंड, सॉरी BHP के अराउंड इसका पावर जनरेट होता है। और इसका मैक्सिमम जो टॉर्क निकल के आता है 103 Nm का इसके अंदर आपको मैक्सिमम टॉर्क मिल जाएगा, जो कि काफ़ी बढ़िया इंजन है। अगर 4 सिलेंडर इंजन आपको यहाँ पे मिलता तो थोड़ा और अच्छा रिफाइनमेंट मिल जाता, लेकिन हालांकि अभी भी इसके अंदर आपको काफ़ी अच्छा रिफाइंड इंजन इसके अंदर आपको कंपनी ऑफर करती है। पहले से इसका टाटा का इंजन काफ़ी रिफाइंड हो चुके हैं। इसके अंदर आपको ABS, EBD और ट्रैक्शन कंट्रोल जैसे आपको यहाँ पे फीचर्स मिल जाते हैं, जो कि काफ़ी बढ़िया बात है। तो ये था इसके इंजन का स्पेसिफिकेशन। यहाँ पे आपको बैटरी मिल जाती है एक्साइड की, ये आपका इंजन होने वाला है। इस जगह आपको यहाँ पे जो वॉशर से का जो है वो आपको यहाँ पे मिल जाएगा। और बस ये कुछ साइज़ का इंजन के बारे में। तो अब चलते हैं इसके प्राइसिंग को लेके अपन बात करते हैं कि आपको कितने रुपए में ये कार आपको मिलने वाली है। ये बात कर लेते हैं इस कार की प्राइसिंग को लेके। तो आपको ये कार मिलने वाली है ओनली और ओनली ₹8.30 lakhs ex showroom rate in Ajmer Rajasthan. अगर आपको 8,30,000 के अंदर आपको एक कार ख़रीदनी हो तो आप Ajmer आके मुदगल मोटर पे आके विज़िट कर सकते हैं, ये कार आपकी बना सकते हैं। तो आपको ये कार के बारे में दिया गया रिव्यू कैसा लगा मुझे आप कमेंट करके बताएगा। इसका CNG जो टैंक है जो किस तरीके से फिट किया गया आपको कैसा लगा वो भी आप मुझे कमेंट करके बताएगा। और सबसे ज़्यादा टॉप सेलिंग जो कार है वो टाटा की पंच है, because इसके अंदर आपको 5 स्टार की सेफ्टी रेटिंग मिल जाती है। 2 एयरबैग इसके अंदर आपको कंपनी आपको प्रोवाइड करवाती है। अगर 6 एयरबैग होते हैं तो और भी ज़्यादा अच्छा और ज़्यादा सेफ्टी हो जाती है, बट यहाँ पे आपको 5 स्टार की आपको सेफ्टी रेटिंग मिल जाती है, तो वो भी किसी कम मतलब कोई कम बात नहीं है। तो ये थे इस कार के फीचर्स, ये थे इस कार के जितने भी जो भी फीचर्स थे मुझे बताना चाहिए था, जो मुझे सही लगा वो सब मैंने आपको क्लियर किए हैं। आप मुझे कमेंट करके बताओ कि आपको ये कार कैसी लगी, स्विफ्ट या फिर बलेनो इनसे बेटर है या नहीं, वो भी आप मुझे कमेंट करके बताइएगा। कैसा लगा आपको ये वीडियो, उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा। मिलते हैं आपको एक और प्यारे से रिव्यू वाले वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय, ख्याल रखिए अपना। वंदे मातरम, जय हिंद, जय भारत।